नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं कब्ज को दूर करने के ऐसे रामबाण gharelu nuskhe के बारे में जिसका कि उपयोग करके आप अपने कब्ज का इलाज आसानी से कर सकते हैं। सबसे पहले तो जानते हैं कब्ज के कारणों को कि क्यों होता है कब्ज। जब भी हमारा खान पान दिनचर्या अनियमित हो जाती है, यानी कि भरपूर नींद न ले पाना या फिर ज़्यादा तैलीय चीज़ों का सेवन करना, कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं तो कब्ज बनने लगता है। और जब पेट में कब्ज बनती है तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना हमें करना पड़ता है, क्योंकि पेट से ही आपकी पूरी बॉडी के पार्ट्स को एनर्जी जाती है और वो सही से सप्लाई न कर पाए तो प्रॉब्लम स्वाभाविक है। यानी कि अगर हमारा पेट खराब है तो हम बहुत सारी बीमारियों के चपेट में वैसे ही आ जाते हैं। कब्ज में लक्षण जानते हैं इसके कि क्या-क्या होते हैं। कब्ज में होता क्या है बेसिकली कि आप जब भी लेटरिन जाते हैं तो आपको लगेगा कि अभी मेरा पेट क्लीन नहीं हुआ, अभी मैं थोड़ी देर और लेटरिन करूं, थोड़ी देर और करूं। और इनमें एक खास बात और देखी जाती है कि नॉर्मल लोग हर रोज़ कम से कम एक बार लेटरिन कर ही लेते हैं या टॉयलेट चले जाते हैं, लेकिन जो लोग कब्ज के शिकार हुए रहते हैं वो कई बार क्या होता है कि दो दिन में या फिर तीन दिन में एक बार लेटरिन करते हैं और इसके बावजूद भी उनका पेट क्लीन नहीं होता है। उन्हें लगता है कि मुझे अभी टॉयलेट लगा हुआ ही है। तो इन सारी स्थितियों में आपको क्या करना चाहिए ये जानते हैं। अब सबसे पहले तो आपको उचित मात्रा में पानी पीना चाहिए, लेकिन इसके बाद ये भी ध्यान रखें कि खाना खाने के आधे से एक घंटे बाद ही पानी पीना है और एक घंटा पहले ही पीना है। लेकिन उससे भी महत्वपूर्ण बात कि आज हम आपको औषधि बता रहे हैं जिसके सहारे आप अपने पेट के कब्ज को दूर कर सकते हैं। इसके लिए देशी औषधि है कद्दू, जिसे कोहड़ा के नाम से भी जाना जाता है, सीताफल के नाम से जाना जाता है। इसे लाना है आपको और इसको आपको काट करके और छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट लेना है बिल्कुल। इसके बाद इसका आपको हलवा बनाना है, कोहड़े का यानी कि सीताफल का आपको हलवा बनाना है। इसमें आपको देसी घी डाल लेना है। एक आदमी के खाने के लिए अगर आप बना रहे हैं तो आप ध्यान रखें कि एक चम्मच या डेढ़ चम्मच देसी घी डालें। आप अपने स्वास्थ्य के अकॉर्डिंग देख लें, देसी घी से आपको इस हलवे को बनाना है। इसके बाद आप इसमें मीठा भी डाल सकते हैं इसके स्वाद के लिए। इसका सेवन करना है आपको हर रोज़। अगर आप इसका सेवन हर रोज़ करने लगेंगे तो आप देखेंगे कि आपके पेट से कब्ज का नामो निशान मिट जाएगा, आपका पेट बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। जब भी आप टॉयलेट के लिए जाएंगे तो आपका पेट बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। तो ये थी आज की हमारी औषधि आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।